बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करते हैं unit number four, lecture number one है और इस यूनिट में जो है हम स्पेशली पढ़ेंगे Partial Fractions को। सो Partial Fraction क्या चीज़ है, आ, इससे पहले जो है कुछ बेसिक डेफिनेशंस है, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स है जो कि हमें समझ आना ज़रूरी है। सो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ पे फ्रैक्शन से। So the first definition, the first concept is fractions के फ्रैक्शंस क्या चीज़ है। पहले हम ये देखेंगे कि फ्रैक्शन क्या चीज़ है। What is a fraction? So basically function क्या चीज़ है कि अगर हमारे पास जो है दो पॉलिनोमियल हो, हम ऑलरेडी पॉलिनोमियल के बारे में बात कर चुके हैं कि पॉलिनोमियल मींस कि अगर हमारे पास जो है एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो, लाइक उसमें आ, कोई वेरिएबल, ठीक है, और कोई कोएफिशिएंट प्लस उसके अलावा जो है कोई अलजेब्रिक साइंस जो है प्लस माइनस वगैरह, एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें ये तीनों चीज़ें हो, ठीक है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, एक पॉलिनोमियल कहते हैं। सो फॉर एग्जांपल x जो है वो खुद एक पॉलिनोमियल है, टू भी एक पॉलिनोमियल है, ठीक है, x प्लस टू या एक्स स्क्वायर प्लस थ्री, ठीक है, इस तरह की जो चीज़ें होंगे उसको हम पॉलिनोमियल कहेंगे। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि जो हमारे पास वेरिएबल्स हैं उनकी जो एक्सपोनेंट है वो हमेशा होल नंबर होना चाहिए। Whole number means from zero to onward कुछ भी हो सकते हैं। सो, तो एक तो अगर हमारे पास जो है दो अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस, सॉरी दो पॉलिनोमियल्स हो, एक हो पी ऑफ एक्स, दूसरा हो क्यू ऑफ एक्स, और इसको हम इस तरह जो है फ्रैक्शंस के फॉर्म में, यानी न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्म में लिख ले, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे क्या चीज़, इसको हम फ्रैक्शन कहेंगे, इसको हम फ्रैक्शन कहेंगे। सो, इसी तरह जो है अब फ्रैक्शंस के जो है फर्दर टाइप्स है, जो कि फर्स्ट टाइप जो हमारे पास है वो है proper fraction. Proper fraction. Now proper fraction क्या चीज़ है? अगर हमारे पास न्यूमरेटर जो है, फॉर एग्जांपल न्यूमरेटर मेरे पास है पी ऑफ एक्स और डिनोमिनेटर मेरे पास है क्यू ऑफ एक्स, बल्कि मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको। सपोज़ कर ले मेरे पास जो है एक एग्जांपल है जिसमें हमारे पास बन रहा है कि x plus two divide by x cube plus nine ठीक है। अब ये क्या है, मेरे पास एक अलजेब्रिक सॉरी एक फ्रैक्शन है। इस फ्रैक्शन को अगर हम देख ले सो हमारे पास जो न्यूमरेटर है इसकी जो डिग्री है वो क्या है, वन। डिग्री मींस इसकी जो हाईएस्ट पावर है, इसमें वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है वो क्या है, वन है। और डिनोमिनेटर की अगर हम बात कर ले तो इसमें हमारे पास जो हाईएस्ट डिग्री है वो क्या है, थ्री, ठीक है। सो Proper Fraction में क्या होगा कि हमारे पास न्यूमरेटर की जो डिग्री है वो कम होनी चाहिए और डिनोमिनेटर की डिग्री ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। इन अदर वर्ड्स अगर हमारे पास जो है न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर की डिग्री से कम हो, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे प्रॉपर Fraction। इसकी बिलमुकाबिल अगर हमारे पास जो है न्यूमरेटर की डिग्री जो है वो ज़्यादा हो किसके डिग्री से, डिनोमिनेटर की डिग्री से, तो उसको हम कहेंगे इम्प्रॉपर Fraction। फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास हो x square plus twenty seven, let suppose मैं वैसे ही अपनी तरफ से लिख रहा हूँ कुछ भी, और यहाँ पे हमारे पास हो x square plus ninety two, कुछ भी हो इस तरह। अब यहाँ पे अगर हम देख ले तो जो न्यूमरेटर है उसकी डिग्री कितनी है, टू, और जो डिनोमिनेटर है उसकी डिग्री कितनी है, टू। तो चूंकि जो इम्प्रॉपर Fraction है उसमें क्या है कि न्यूमरेटर की डिग्री जो है, न्यूमरेटर की डिग्री जो है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू डिनोमिनेटर हो, तो उसको हम क्या कहेंगे, इम्प्रॉपर Fraction कहेंगे, ठीक है, उसको हम इम्प्रॉपर Fraction कहेंगे। अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो है हमारे पास डिग्री जो है वो थ्री होता, ठीक है, यहाँ पे अगर एक्स क्यूब है तो चूंकि न्यूमरेटर का जो डिग्री है वो ज़्यादा है डिनोमिनेटर के डिग्री से, तो इसको हम कहेंगे इम्प्रॉपर Fraction, ठीक है। प्रॉपर मैं दोबारा बता रहा हूँ, प्रॉपर के लिए कंडीशन ये है कि हमारे पास जो न्यूमरेटर है उसका डिग्री जो है वो कम होना चाहिए डिनोमिनेटर के डिग्री से, ठीक है, लाजमी तौर पर कम होना चाहिए। अगर कम ना हो, I mean equal हो, ठीक है, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया था कि ऊपर भी आपके पास एक्स स्क्वायर है, नीचे भी एक्स स्क्वायर है, या ऊपर भी एक्स क्यूब हो, नीचे भी एक्स क्यूब हो, या ऊपर भी हाईएस्ट डिग्री जो है वो वन है यानी एक्स है और नीचे भी एक्स है, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे इम्प्रॉपर Fraction, ठीक है, इसे हम कहेंगे इम्प्रॉपर Fraction। इसके अलावा जो है जो एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो हमारे पास है रैशनल Fraction का, ठीक है।
Rational fraction. Now what is rational fraction? Rational fraction क्या चीज़ है? Rational Fraction कहते हैं बेसिकली जो मैंने आपको डेफिनेशन बताया हुआ है फ्रैक्शन का, कि अगर हमारे पास हो लेट सपोज एक फ्रैक्शन है p of x divided by q of x, तो रैशनल Fraction कहते हैं उस फ्रैक्शन को जिसमें आपके पास q of x जो है यानी डिनोमिनेटर जो है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो हो, वो ज़ीरो ना हो, ठीक है, ज़ीरो के अलावा कुछ भी हो तो उसको हम कहेंगे क्या चीज़, उसको हम कहेंगे रैशनल Fraction, ठीक है। अगर ज़ीरो हुआ तो ये क्या बन जाएगा, इन्फिनिटी बन जाएगा। सो रैशनल Fraction कहते हैं उस फ्रैक्शन को जिसमें आपके पास डिनोमिनेटर जो है वो ज़ीरो के अलावा कुछ भी हो, ठीक है। सो रैशनल एक्सप्रेशन जो है उसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, for example x square divide by two x plus three, या लेट सपोज यहाँ पे लिखा हुआ है nine x cube plus three divided by four x minus nine, ठीक है। मतलब देखो आप यहाँ पे अगर हम देख रहे हैं तो ये हमारे पास जो है एक इम्प्रॉपर Fraction है, ये हमारे पास एक इम्प्रॉपर Fraction है। इसी तरह हमारे पास ये भी हो सकता है कि x divided by x square plus nine, अब ये हमारे पास एक प्रॉपर Fraction है, ठीक है। तो तमाम प्रॉपर और इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस जो है वो सारे किस चीज़ में आ रहे हैं, एक रैशनल Fraction के अंडर आ रहे हैं, ठीक हो गया।